तो आज हम आपके साथ दो ऐसी बेहतरीन रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं जो आप व्रत में या कभी भी बनाकर खा सकते हैं। और इनको बनाना इतना आसान है कि जब भी आपका मन हो आप इनको आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले हम बनाएंगे Vrat special कचौड़ियाँ।
तो इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे एक कटोरी साबूदाना और इसको हम पैन में डालकर थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। साबूदाना आप छोटा या बड़ा कोई सा भी ले सकते हैं। लो मीडियम फ्लेम पर हम इसको लगातार चलाते हुए पाँच से छः मिनट तक रोस्ट करेंगे। तो लगभग पाँच से छः मिनट हो गए हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इनको पूरी तरीके से ठंडा कर लेंगे। जब ये पूरी तरीके से ठंडे हो जाएंगे तब हम मिक्सी की सहायता से इनको पीस लेंगे। ध्यान रखिएगा हमें इनको बिल्कुल बारीक पीसना है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इनको बिल्कुल बारीक पीस लिया है। साथ ही हम पंद्रह से बीस मूंगफली के दानों को भी अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। जब मूंगफली के दाने हमारे अच्छे से रोस्ट हो जाएं तब हम इनको भी पूरी तरीके से ठंडा कर लेंगे। जब ये पूरी तरीके से ठंडे हो जाएं तब हम इनको मिक्सी की सहायता से बारीक पीस लेंगे। तो मूंगफली के दाने भी हमने बिल्कुल बारीक पीस लिए हैं। अब हम अपने पिसे हुए साबूदानों को एक बाउल में शिफ्ट कर लेंगे। साथ ही हमने जो मूंगफली के दानों को रोस्ट करके पीस लिया था उनको भी इसमें ऐड करेंगे। साथ ही हम इसमें डालेंगे तीन हरी मिर्च जिनको मैंने बारीक काट लिया है। एक छोटी चम्मच दरदरा पिसा हुआ जीरा। अगर आप व्रत में बना रहे हैं और आप अगर जीरा नहीं खाते हैं तो इसमें मत डालिएगा। बारीक कटी हुई हरी धनिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू जिनको मैंने मैश कर लिया है। स्वाद अनुसार नमक, अगर आप व्रत में बना रहे हैं तो व्रत वाला नमक डालें। अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सभी चीज़ें आपस में अच्छे से मिल जाएं। और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक आटा लगाकर तैयार करेंगे। आप इन कचौड़ियों को एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। ये ऊपर से तो बहुत करारी बनती है और अंदर से बहुत सॉफ्ट रहती हैं। तो आप देख सकते हैं कि आटा हमारा लगकर तैयार है और ये थोड़ा सा टाइट आटा लगकर तैयार हुआ है। अब हम इसको दस मिनट के लिए ढककर रख देंगे। अब हम एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और इसमें तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लेंगे जिनको मैंने मैश कर लिया है। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। अगर हम व्रत में बना रहे हैं तो इसमें व्रत वाले नमक का यूज करेंगे। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच दरदरा पिसा हुआ जीरा, बारीक कटी हुई हरी धनिया। हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आलू की स्टफिंग भी हमारी बनकर तैयार है। अब हम इसको एक साइड में रख देंगे। अब जो हमने साबूदाना का आटा लगाकर तैयार किया था उसकी इतनी बड़ी लोई लेंगे और इसको हाथों से हम थोड़ा सा चिकना कर लेंगे। की सहायता से इसको बेल लेंगे। हमें इसको आराम से बेलना है। अब हम एक गोल शेप की कटोरी लेंगे और उसको गोल शेप में कट कर लेंगे। सेम प्रोसेस से हम पूड़ियाँ ऐसे बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम एक पूड़ी लेंगे और इसके बीच में हम आलू की स्टफिंग को रखेंगे। अपने पसंद के अकॉर्डिंग स्टफिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अब हम एक दूसरी पूड़ी लेंगे और इसके ऊपर इस तरीके से रखते हुए इसके किनारों को अच्छे से चिपका देंगे। हमें इनके किनारों को अच्छे से दबा देना है ताकि फ्राई करते हुए स्टफिंग हमारी बाहर ना निकले। सेम प्रोसेस से हम सारी कचौड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे।
अब हम एक कढ़ाई में ऑयल लेंगे और ऑयल को गर्म कर लेंगे। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तब हम कचौड़ियों को इसमें एक एक करके डालेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम हाई रखेंगे। ध्यान रखिएगा एक बार में एक या दो कचौड़ियाँ ही डालें क्योंकि साबूदाना आपस में चिपक जाता है, जिससे इनको पलटने में दिक्कत होगी। तो कचौड़ी को हम पलटते हुए इसको दूसरी साइड से भी अच्छे से सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि कचौड़ी का कलर चेंज हो गया और ये देखने में करारी लगने लगी है। तो अब हम इसको ऑयल से निकाल लेंगे। एक बात का ध्यान रखिएगा, इन कचौड़ियों को सेकते समय गैस की फ्लेम मीडियम हाई रखनी है।
तो अब हम अपनी दूसरी रेसिपी बनाकर तैयार करेंगे।
तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है डेढ़ सौ ग्राम पनीर, जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटी हुई गाजर, बड़े साइज़ का आधा टमाटर, इसको भी हम छोटे छोटे पीसेस में कट करके डालेंगे। साथ ही इसमें जो बीच में बीज होते हैं उनको हम निकाल देंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया हम थोड़ा सा इसमें ज़्यादा डालेंगे। एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच दरदरा पिसा हुआ जीरा। अगर आप व्रत में जीरा नहीं खाते हैं तो इसको मत डालिएगा। साथ ही हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप व्रत में बना रहे हैं तो इसमें व्रत वाला नमक डालें। तो सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है ताकि सभी चीज़ें आपस में अच्छे से मिल जाएं। तो नाश्ते के लिए हमारी स्टफिंग तैयार है। तो अब हम दो बड़े साइज़ के उबले हुए आलू लेंगे। इनको हम आलू मैसर की सहायता से अच्छे से मैश कर लेंगे। तो आलूओं को हमें अच्छे से मैश करना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना रहें। तो आलूओं को हमने अच्छे से मैश कर लिया है और आप देख सकते हैं कि इसमें गुठलियाँ नहीं हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन टेबल स्पून पिसे हुए समा के चावल। अगर आप इसको व्रत में नहीं बना रहे हैं तो आप इसमें नॉर्मल चावल का आटा भी डाल सकते हैं। और चावल का आटा डालकर हम इसको एक बार फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिएगा हम इसको पोटैटो मैशर की सहायता से ही अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे ये अच्छे से चिकना हो जाएगा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे व्रत वाला नमक और सभी चीज़ों को एक बार हम फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आलू हमारे अच्छे से चिकने हो गए हैं। अब हम इनको एक जगह पर इकट्ठा कर लेंगे। तो अब हम आलू का इतना मिक्सचर लेंगे, इसको हाथों की सहायता से अच्छे से चिकना कर लेंगे और उंगलियों की सहायता से हम इसको थोड़ा सा बढ़ा लेंगे। ध्यान रखिएगा हाथों पर थोड़ा सा घी लगा लें जिससे आलू हमारे हाथों पर चिपके ना। अब हम स्टफिंग को इसके बीच में रखेंगे। आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग स्टफिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। और स्टफिंग को हम आलू के मिक्सचर से कवर कर लेंगे। ध्यान रखिएगा स्टफिंग हमारी बाहर नहीं दिखनी चाहिए। तो हम इसको अच्छे से कवर कर लेंगे और हाथों की सहायता से इसको चिकना कर लेंगे। इसी तरीके से हम सारी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अब हम इनको फ्राई करेंगे। इसके लिए कढ़ाई में ऑयल लेंगे और ऑयल को गर्म कर लेंगे। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसको एक एक करके डालेंगे। ध्यान रखिएगा एक साथ हमें सभी बॉल्स को इकट्ठा नहीं डालना है। इसकी फ्लेम को हम मीडियम हाई रखते हुए इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। कुछ ही मिनटों में आप देखेंगे कि इस पर एक करारी सी लेयर दिखने लगी है। तो ये लीजिए हमारा नाश्ता सिक्का तैयार है। अब हम इसको ऑयल से निकाल लेंगे। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।